Israel-Iran के बीच जारी जंग के दौरान एक नया ध्रुवीकरण खासतौर पर इस्लामिक देशों का उभर कर सामने आ रहा है, जिसमें ईरान के साथ pakistan और अब जिस तरह से Turkey सामने आया है वो अपने आप में बतलाने के लिए काफ़ी है कि किस तरह से इजराइल के खिलाफ एक नए ध्रुवीकरण के साथ साथ एक नए खतरे का बादल मंडराता हुआ दिखाई दे रहा है। नमस्कार, मैं हूं मधुरेंद्र कुमार और आप देख रहे हैं मेरे साथ रणनीति। और आज दरअसल हम उस रणनीति की चर्चा करने वाले हैं जिसे ईरान लंबे समय से तैयार कर रहा था और जिसके परिणाम अब सामने आते हुए दिखाई दे रहे हैं। हम जानते हैं कि इस वक्त जो है ईरान और इजराइल के बीच जिस तरह का तनाव है और जिस तरह के जंग के हालात हैं, दरअसल वो अपने आप में कुछ इस तरह के दुनिया के ऊपर खतरे के तौर पे मंडरा रहे हैं जो किसी भी वक्त वर्ल्ड वॉर थ्री का आगाज कर सकते हैं। लेकिन इस बीच सबसे बड़ी बात यह है कि जिस तरह से ईरान ने pakistan को आउटरीच किया और एक इस्लामिक देश के साथ दरअसल अपने गठबंधन को पुरजोर तरीके से अमली जामा पहनाने में कामयाब रहा, उसके बाद उसे बड़ी सफलता Turkey जैसे इस्लामिक वर्ल्ड के एक बड़े और खलीफा देश के रूप में दिखाई दे रहा है। Turkey ने इजराइल के साथ अपने व्यापारिक संबंधों को समाप्त कर इजराइल को बतला दिया है कि जंग के मैदान में अब वो किस पक्ष में है। लंबे समय से हम देख रहे थे कि खासतौर पे मिडिल ईस्ट के देश, इस्लामिक देश जो हैं वो बड़े और कहें तो कड़े फैसले लेने में हिचकिचा रहे थे, लेकिन हम देख रहे हैं कि अब इस तरह के फैसले लिए जा रहे हैं और इसके परिणाम भी उभर कर सामने आ रहे हैं। पहले जिस तरह से ईरान और pakistan ने हाथ मिलाया वो अपने आप में इस्लामिक वर्ल्ड में खलबली मचाने वाला था और उसके बाद जिस तरह से Turkey ने इजराइल के सामने एक बड़ी दीवार खड़ी कर दी, वो दरअसल इजराइल के लिए भी किसी चुनौती से कम नहीं, क्योंकि इजराइल की तरफ से ये कहा जा रहा है कि Turkey से जिस तरह के ट्रेड हो रहे थे उस ट्रेड के बंद होने के बाद हमें अब डोमेस्टिक प्रोडक्शन बढ़ाना होगा। ये देखना होगा कि जिस ट्रेड रिलेशंस को अब Turkey के साथ इजराइल कर रहा था उसकी भरपाई अब दुनिया के किस देश के साथ की जाए। लेकिन जिस तरह से इस वक्त Turkey के सुप्रीम लीडर अर्दोगान ने, जिन्हें दरअसल Turkey में माना जाता है कि वो किसी खलीफा से कम नहीं, जिसे दुनिया दरअसल एक तानाशाह से कमतर नहीं देखती है, उसने जो कदम उठाया है वो अपने आप में भले ही Turkey के लिए इकोनॉमिक तौर पर एक बड़े नुकसान का कारण बन जाए, लेकिन आर्थिक नुकसान को झेलने के लिए तैयार Turkey खासतौर पर इजराइल के साथ जिस तरह से अपने संबंधों को विराम दे चुका है, ये अपने आप में बतलाने के लिए काफ़ी है कि किस तरह से ईरान के साथ जारी लामबंदी के बीच जो है वो दरअसल इस्लामिक वर्ल्ड के एक के बाद एक देश उभर कर सामने आ रहे हैं। और ये चुनौती सिर्फ इजराइल के लिए नहीं है, ये बड़ी चुनौती अमेरिका के लिए है, क्योंकि इजराइल और अमेरिका देखें तो इस युद्ध में एक दूसरे के साथ खड़े हैं। और ईरान के हमले के दौरान हमने देखा कि किस तरह से अमेरिका ने इजराइल के पक्ष में जिस तरह से यूके को, फ्रांस को, खासतौर पर जॉर्डन को खड़ा किया, वो अपने आप में एक नए ध्रुवीकरण को ईरान के सामने प्रस्तुत कर चुका था। और इसी को देखते हुए ईरान ने अपने आउटरीच को बढ़ाते हुए पहले pakistan को अपने पक्ष में खड़ा किया। और आप देखिए तो अंडर टेबल डिप्लोमेसी का ही परिणाम है कि Turkey दरअसल इजराइल के साथ अपने व्यापारिक संबंधों को समाप्त कर ये बतलाने के लिए, ये मैसेज देने के लिए कामयाब दिखाई दे रहा है कि किस तरह से ये ध्रुवीकरण भी ईरान के पक्ष में खड़ा हो रहा है।
हमारे पास जो डाटा है वो बतलाने के लिए आपको काफ़ी है कि किस तरह के संबंध दरअसल इजराइल के बीच में और Turkey के बीच में रहे हैं। पिछले साल की अगर हम ट्रेड रिलेशंस को देखें तो तकरीबन पचपन हज़ार डॉलर, जी हाँ, पचपन हज़ार करोड़ की राशि बतलाई जा रही है। ये तकरीबन दोनों देशों के बीच जो है वो ट्रेड हुआ है और इससे ज़्यादा कहीं दोनों देशों के बीच जो है व्यापारिक संबंध रहे हैं। ये अपने आप में बतलाने के लिए काफ़ी है कि Turkey का यह फैसला भले ही अहितकारी हो Turkey के लिए, लेकिन इजराइल को कटघरे में खड़ा करने के लिए वो कहीं भी कदम पीछे नहीं हटा रहा है। हम जानते हैं कि सात अक्टूबर के हमले के बाद हमास ने जिस तरह की हत्या को अंजाम जो है इजराइल के ज़मीन पर दिया था, बावजूद इसके Turkey ने हमास को आतंकी संगठन मानने से इनकार कर दिया था और अर्दोगान ने खुद अपने बयान में कहा था कि हमास कोई आतंकी संगठन नहीं है और अपने आप में उस वक्त से जो जारी Turkey का स्टैंड है वो स्टैंड अब यहाँ तक आ पहुँचा है कि वो अपने आर्थिक संबंधों को भी समाप्त कर रहा है। आप देखिए तो ख़ास तौर पे हम आपको ये भी बतलाना चाहेंगे कि किस तरह से इजराइल और Turkey के बीच संबंध जो हैं वो रहे हैं। आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी है कि उन्नीस सौ उनचास में जब इजराइल का जन्म होता है तो Turkey वो पहला देश है जो इजराइल को मान्यता देता है और इस्लामिक वर्ल्ड में इस तरह की मान्यता देकर Turkey ने इजराइल के साथ अपने संबंधों को साधा था। लेकिन ये संबंध कई उतार चढ़ाव से भविष्य में गुजरते रहे और इतिहास इसका गवाह है कि किस तरह से दोनों देशों के संबंध कभी पटरी पर तो कभी बेपटरी पर रहे। आप देखिए कि भले ही Turkey ने इजराइल को मान्यता दी, लेकिन ये संबंध बहुत लंबे नहीं चले, फिर इन संबंधों में खटास आई। अगर हम पिछले कुछ दशकों के बीच देखें तो 2010 आपको याद होगा, 2010 में Turkey और इजराइल के बीच में जो है तनातनी इतनी बढ़ गई थी जैसे युद्ध के हालात हों। क्यों हुआ था ऐसे? क्योंकि जो Turkey के दरअसल फिलिस्तीन समर्थक थे वो खुलकर इजराइल के खिलाफ चले आए थे। उस वक्त इजराइल ने जो गाज़ा से लगा हुआ समुद्री क्षेत्र है उसको पूरी तरह से सील कर दिया था ताकि गाज़ा जो है अपने जो मैरीटाइम ट्रेड है वो डायरेक्ट नहीं कर सके। इजराइल का इसके पीछे ये कहना था कि दरअसल गाज़ा हथियार जुटा रहा है, हमास जो है वो दुनिया के अन्य देशों से, ख़ासतौर पे इस्लामिक देशों से, ख़ासतौर से ईरान से अपने पास हथियारों का जखीरा जुटा रहा है, इसलिए उसको सील किया गया है। लेकिन इसके खिलाफ Turkey के जो एक्टिविस्ट हैं वो सामने आए और तब हमने देखा था कि किस तरह से इजराइल के कमांडो और उनके बीच झड़प हुई थी, जिसमें Turkey के एक्टिविस्ट जो हैं, फिलिस्तीन समर्थक एक्टिविस्ट मारे गए थे और तब दोनों देशों के बीच तनाव जो है वो चरम पर पहुंचा था। और उस वक्त भी हमने देखा था कि इस नाकाबंदी का परिणाम ये था कि Turkey और इजराइल के बीच जो है हालात खराब होते चले गए थे। उसके बाद दोनों देशों ने अपने अपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस भी एंड कर लिए थे, लेकिन पुनः बहाली दोनों के रिश्तों में हुई। और फिर आता है 2016 का साल, जब दोनों ही देशों के बीच बहाल दो साल के रिश्ते फिर बेपटरी हो जाते हैं और उस वक्त हम देखते हैं कि किस तरह से दरअसल इजराइल और Turkey दोनों अपने डिप्लोमेट्स को वापस बुला लेते हैं। तो आप यूँ समझिए कि किस तरह से इन दोनों ही देशों के बीच उतार चढ़ाव लगातार रहा है संबंधों में, लेकिन इस वक्त जो हालात पिछले सात महीने से गाजा और इजराइल के बीच बने हुए हैं और जिस तरह से गाजा में घुसकर इजराइल की सेना जो है हमास को चुन चुन कर मार रही है, उसके ऑपरेशन जारी हैं। उसके बाद भले ही देखें तो फ़िलिस्तीन के साथ दुनिया के तमाम इस्लामिक देश खड़े हों, लेकिन ईरान जिस तरह से दरअसल इसराइल पर हमलावर रहा है, जो इसराइल और ईरान के बीच इस वक्त युद्ध की स्थिति पैदा हुई है, उसके बैकग्राउंड में हम देखें तो ये तमाम ही दरअसल उसके प्रॉक्सीज हैं, चाहे हमास की बात करें, हिजबुल्लाह की बात करें या फिर हूती की बात करें, पर खुलकर कोई इस्लामिक देश इस तरह से इसराइल के खिलाफ नहीं आया जिस तरह से अब Turkey आया है और यही दरअसल ईरान की सबसे बड़ी ताकत का इस वक्त पर्याय बनता हुआ दिखाई दे रहा है। आपको हम बताएँ कि दोनों ही देशों के बीच इस वक्त के जो संबंध हैं वो जो बेपटरी हुए हैं, उससे इस बात के भी दरअसल आसार लग रहे हैं कि अब और कई इस्लामिक देश जो कि दरअसल इस जंग को रोकना चाहते हैं या फिर अन्य इस्लामिक देश जो खुलकर ईरान के साथ आना चाहते हैं, वो आने अब शुरू कर देंगे। क्योंकि अर्दवान ने जब व्यापारिक हितों को दरअसल इसराइल के साथ समाप्त किया तो उस वक्त यही कहा गया कि जब तक गाजा का पुनर्निर्माण नहीं होता है, जब तक गाजा जो है वो अपने रिसोर्सेज को हासिल करने के लिए फ्री रूट्स को अख्तियार नहीं करता है, तब तक हम संबंध बहाल नहीं करेंगे। अगर आप हाल के यूएन रिपोर्ट्स और अन्य अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी की रिपोर्ट्स को देखें जो मेरे पास अवेलेबल है, तो ये भी दरअसल ये बतलाने के लिए काफ़ी है कि गाजा कितना टूटा है, कितना दरअसल उसको क्षति पहुंचा है। यूएन ने जो रिपोर्ट जारी किया है वो बतला रहा है कि वर्ल्ड वॉर के बाद अभी अगर दुनिया में कोई सबसे बड़ी तबाही है तो वो गाजा की तबाही है, जो कि बेहद कम सीमित दायरे में दिखाई देती है, जहां मानवता और साथ ही जो संसाधन है उसको जिस तरह से नष्ट भ्रष्ट किया गया है वो दुनिया में वर्ल्ड वॉर के बाद कभी नहीं हुआ। तो अपने आप में रिपोर्ट बतलाने के लिए काफ़ी है। तकरीबन मलबा बताया जा रहा है कि 3.7 हज़ार करोड़ किलो मलबा जो है वो इस वक्त इसराइल के हमले से गाजा में बिखरा पड़ा है, जिसको हटाना सबसे बड़ी चुनौती है। इतना मलबा 40 सालों में अगर आप देखें तो भी दरअसल हम कहें तो कहीं दिखाई नहीं दिया जितना इस वक्त गाजा में दिखाई दे रहा है। और तकरीबन आप देखिए कि गाजा को पुनः विकसित करने में, पुनर्निर्माण में जो समय लगेगा वो लगभग 6 से 8 दशक का समय लग सकता है, ये यूएन की रिपोर्ट कह रही है। तो इस वक्त के हालात जो हैं वो हालात आप देखें तो किस तरह से दरअसल पूरे ही मिडिल ईस्ट को अपने आप के आगोश में लिए हुए हैं। नया ध्रुवीकरण जो ईरान के पक्ष में दिखाई दे रहा है, दूसरा ध्रुवीकरण जो इसराइल और अमेरिका के पक्ष में है, ये दोनों ध्रुवीकरण एक दूसरे के सामने खड़े होते दिखाई दे रहे हैं और नई खतरे की घंटी बजाते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। फिलहाल इस मुद्दे पर इतना ही। और ज़्यादा जानकारी और ज़्यादा खबरें और विश्लेषण के साथ हम आपके समक्ष हाजिर होते रहेंगे। फिलहाल मुझे और मेरे सहयोगी तुलराज को दीजिए इजाज़त।